प्रश्न एक, जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना निम्न में से किस वर्ष हुई? 1936, 1938, 1941, 1945। सही उत्तर 1945। प्रश्न दो, जैसलमेर प्रजामंडल आंदोलन के दौरान वहां के तत्कालीन महारावल निम्न में से कौन थे? जवाहर सिंह, अक्षय सिंह, मूलराज द्वितीय, सबल सिंह। सही उत्तर जवाहर सिंह। प्रश्न तीन, निम्नलिखित में से किस प्रजामंडल आंदोलन के दौरान पंडित नेहरू का जन्मदिन मनाए जाने के कारण कार्यकर्ताओं को जेल की सजा हुई? बीकानेर प्रजामंडल, jaipur प्रजामंडल, मारवाड़ प्रजामंडल, जैसलमेर प्रजामंडल। सही उत्तर जैसलमेर प्रजामंडल। प्रश्न चार, महेश्वरी मंडल नामक संगठन की स्थापना निम्न में से किसने की? आयदान सिंह, शिव शंकर गोपा, रघुनाथ सिंह मेहता। इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर आयदान सिंह। प्रश्न पांच, जैसलमेर में गुंडाराज रघुनाथ सिंह का मुकदमा, आजादी के दीवाने निम्न में से किसकी रचनाएं हैं? सागरमल गोपा, शिव शंकर गोपा, जय नारायण व्यास, माणिक्य लाल वर्मा। सही उत्तर सागरमल गोपा। दोस्तों कृपया वीडियो को लाइक और शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। प्रश्न छह, सागरमल गोपा को देश निकाला देने पर उन्होंने अपना केंद्र किस स्थान को बनाया था? अजमेर, jaipur, नागपुर, गांधीनगर। सही उत्तर नागपुर। प्रश्न सात, राजस्थान का एकमात्र प्रजामंडल कौन सा है जिसकी स्थापना अपनी रियासत से बाहर लेकिन राजपूताना के भीतर ही हुई थी? बीकानेर प्रजामंडल, मारवाड़ प्रजामंडल, जैसलमेर प्रजामंडल, मेवाड़ प्रजामंडल। सही उत्तर जैसलमेर प्रजामंडल। प्रश्न आठ, जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना निम्न में से किसके द्वारा की गई? रघुनाथ सिंह मेहता, मीठा लाल व्यास, कर्पूर चंद्र पाटनी, माणिक्य लाल वर्मा। सही उत्तर मीठालाल व्यास। प्रश्न नौ, जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना निम्न में से किस स्थान पर हुई? जैसलमेर, बीकानेर, jaipur, जोधपुर। सही उत्तर जोधपुर। प्रश्न दस, सागरमल गोपा ने खुद पर हुए अत्याचारों की सूचना निम्नलिखित में से किसको दी थी? जय नारायण व्यास, शेख अब्दुल्ला, उपरोक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर उपरोक्त दोनों। दोस्तों कृपया वीडियो को लाइक और शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। प्रश्न ग्यारह, किसकी शहादत के बाद आम लोगों ने खून रो बदला खून के नारे लगाए? आयदान सिंह, सागरमल गोपा, रघुनाथ सिंह मेहता, शिव शंकर गोपा। सही उत्तर सागरमल गोपा। प्रश्न बारह, सागरमल गोपा कब शहीद हुए? सही उत्तर चार अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस। प्रश्न तेरह, महारावल जवाहर सिंह ने सागरमल गोपा पर हुए अत्याचारों की जांच हेतु कौन से आयोग का गठन किया? सही उत्तर गोपाल स्वरूप पाठक आयोग का। प्रश्न चौदह, जैसलमेर रियासत का राजस्थान के एकीकरण में कब विलय कर लिया गया? अठारह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस, तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास, अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस, पच्चीस मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस। सही उत्तर तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास।
जैसलमेर प्रजामंडल से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण तथ्य। एक, चौदह नवंबर 1930 को जैसलमेर प्रजामंडल के स्थानीय कार्यकर्ताओं द्वारा पंडित नेहरू का जन्मदिन मनाए जाने के कारण आयदान सिंह, शिव शंकर गोपा और रघुनाथ सिंह मेहता को जेल की सजा दी गई थी। दो, आयदान सिंह ने महेश्वरी मंडल नामक संगठन की स्थापना की थी, परंतु इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया। तीन, उन्नीस सौ इकतालीस छियालीस तक सागरमल गोपा को जैसलमेर रियासत ने जेल की सजा दी। सागरमल गोपा के जेल में रहने के दौरान ही मीठालाल व्यास ने जोधपुर में जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना की। चार, थानेदार गुमान सिंह द्वारा किए गए अत्याचारों के कारण 4 अप्रैल 1946 को सागरमल गोपा जेल में ही शहीद हुए। महारावल जवाहर सिंह ने इस घटना की जांच हेतु गोपाल स्वरूप पाठक आयोग का गठन किया, जिसकी रिपोर्ट में इस घटना को आत्महत्या बताया गया। जबकि कांग्रेस ने इस घटना की जांच हेतु जय नारायण व्यास को नियुक्त किया, उन्होंने इस घटना को हत्या की संज्ञा दी थी। ऐसी ही प्रश्न देखने के लिए वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.